हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल AMARPUR ART में। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे कि Sona coat एवं senstizer को कैसे मिक्स करेंगे, कितनी मात्रा में करेंगे। आप देख पा रहे होंगे वीडियो में कि मेरा फ्रेम का मैटर कितने अच्छे से खुल रहा है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका भी मैटर इसी तरह से दिखे और आपका भी स्क्रीन बहुत अच्छे से तैयार हो जाए तो वीडियो को पूरा देखें।
इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैं आप लोगों को एक ऐसा ट्रिक बताने जा रहा हूँ कि आपका Sona coat और senstizer mix करने का प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म ही हो जाएगा। अगर आप इस वीडियो के माध्यम से नहीं सीख सके इस कैसे मिक्स करेंगे Sona coat और senstizer को, तो आप नहीं सीख सकेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हुए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें तथा साथ में सब्सक्राइब करें। Sona coat और senstizer को मिक्स करने में किन किन वस्तुओं की हमें आवश्यकता पड़ने वाली है दोस्तों, चलिए मैं सबसे पहले बता दूं। आप ऐसा स्क्रीन पे देख पा रहे हो, आपको दोस्तों इस तरह का एक स्टील का डब्बा लेना है या आप प्लास्टिक का भी डब्बा ले सकते हैं जिसमें Sona coat आपका कुछ दिन तक के लिए सुरक्षित रह सके। क्योंकि हम जब Sona coat को मिक्स करेंगे senstizer के साथ तो ज़रूरी नहीं है कि यह मेरा आज ही ख़त्म हो जाए। इसके अलावा दोस्तों हम इस तरह का एक प्रिंटर का डिब्बा लेंगे, इसमें 100 एम एल कम से कम पानी आ सके, और यह senstizer का पॉकेट है और जो ये डब्बा देख रहे हैं Sona coat का है। इसके अलावा दोस्तों हम लोग एक भारी भरकम कुछ सामान ले लेंगे जिससे कि हम senstizer को मिक्स करने से पहले पाउडर बना सकें। आप देख सकते हैं कि मैं senstizer का पाउडर कर रहा हूं क्योंकि यह पॉकेट में दानेदार के रूप में रहता है। senstizer का पाउडर बन गया है दोस्तों। अब हम इसे ब्लेड के माध्यम से पॉकेट का कटिंग कर लेंगे। अब इसके बाद हम लोग Sona coat को senstizer के साथ मिक्स करेंगे, तो आप वीडियो में बने रहें। senstizer को दोस्तों हम लोग इंक के डब्बे में डाल देंगे। एक पैकेट senstizer को हम लोग इंक के डब्बे में डाल देंगे, ऐसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं। और इसमें हम लोग पूरा फुल एक डब्बा पानी डाल देंगे, मतलब 100 एम एल। उसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम लोगों का जो मेन प्रोसेस आता है, जो मैं बताने वाला हूँ मेन बात, आप Sona coat के ऊपर जो काला वाला ढक्कन देख रहे हैं, उससे हम लोग एक ढक्कन Sona coat लेंगे। आप इसे दो ढक्कन, तीन ढक्कन भी ले सकते हैं इस रेशियो में, लेकिन मैं पहले एक ढक्कन के बारे में ही बता रहा हूँ। आप जैसा वीडियो में देख पा रहे हैं, मैंने एक ढक्कन Sona coat लिया। दोस्तों, इसमें जो हम लोग senstizer mix करेंगे, गिन के 20 बूंद, जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं। 21 बूंद हो जाए कोई दिक्कत नहीं, 22 बूंद हो जाए कोई दिक्कत नहीं, 18 बूंद हो जाए कोई दिक्कत नहीं। 18 से 22 बूंद के अंतराल में ही रखना है हमें। इसके बाद हम लोग इसे मिक्स कर लेंगे, जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं। चलिए अब दिखाते हैं कोटिंग करने के बाद हमारा मैटर कैसा तैयार होता है। दोस्तों, मैं यह वीडियो एक दिसंबर को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो अभी दिसंबर का महीना स्टार्ट हुआ है। तो हम लोग जो अभी टाइमिंग दिखाएंगे दोस्तों, अगर आप सुबह के टाइम दिखा रहे हैं, लगभग सुबह सात से नौ के बीच में, तो कोशिश करें अढ़ाई मिनट तीन मिनट दिखाएं। अगर आप नौ से बारह के बीच में दिखा रहे हैं तो डेढ़ मिनट तकरीबन दिखाएं। अब बारह से एक के बीच में दोस्तों आप एक मिनट सवा मिनट दिखा सकते हैं, जिससे आपका फ्रेम बिल्कुल ही बहुत क्लियर उगेगा। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहे, मैं और कुछ बताने वाला हूँ इस मैटर में। तो वीडियो दोस्तों अगर पसंद आया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको कुछ समस्या आ रही हो तो कमेंट करें, मैं कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए दोस्तों धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें।